दोस्तों नमस्कार, मैं पंकज कुमार इस समय भादसों की नंदीशाला में मौजूद हूं और इस समय आपको दिखाने का प्रयास करूंगा कि जो प्रशासन के बड़े बड़े दावे हैं वो किस तरह से खोखले नज़र आते हैं। खोखले इसलिए कि गायों को जो हरा चारा देना था, जो बीडीओ है इंद्री के साहब सिंह, उनकी तरफ से बोला गया था कि हरा चारा उपलब्ध करा दिया गया है और जो चारा काटने वाली मशीनें हैं वो दे दी गई हैं। यही सत्य जानने के लिए आज भादसों की नंदीशाला में पहुंचे हैं। देखते हैं क्या इंतज़ाम है और जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनके दावे कितने सच होते हैं। चलिए आइए आपको दिखाते हैं भादसों की नंदीशाला में कि किस तरह की व्यवस्था है, पशुओं को जो चारा दिया जाता है वो किस तरह से दिया जाता है, हरा चारा दिया जाता है या नहीं, वो भी जानने का प्रयास करेंगे। पानी की अगर व्यवस्था की बात करें तो एक बार हम अपने सहयोगियों को कहेंगे कि एक बार पानी दिखा दे, जो पशु पानी पीते हैं वो इस लाइन में लगा हुआ है और कितना आप देख सकते हैं सफाई कितनी ज़बरदस्त है, देखते ही बनती है, क्योंकि इतना साफ पानी शायद ही आद, आदमियों को पीने के लिए मिलता है और पशुओं की तो बात ही क्या है, क्योंकि कई सालों से शायद ये जो पानी के लिए ओदी बनी गई है इसको साफ भी नहीं किया गया। और वो अब पशुओं की अगर बात करें तो आप दिखाना चाहेंगे कि पशु जो हैं हरा चारा दो दिन से जो कमिटमेंट की गई है बीडीपीओ साहब सिंह द्वारा कि हरा चारा पशुओं को नंदीशाला में उपलब्ध करा दिया गया है। ये नंदीशाला के अभी जो पशु हैं हम आपको दिखाएंगे कि एक बार आगे आकर के दिखाएं, जो ये पशु हैं आप देख सकते हैं किस तरह के स्वस्थ हैं और इनका पेट भरा हुआ है, क्योंकि ये शायद अब चारा खाने के मूड में नहीं है, इसलिए आराम से बैठे, क्योंकि देख सकते हैं जो पेट है बिल्कुल ही अंदर जाता हुआ नजर आ रहा है। और दो दिन की अगर बात करें तो दो दिन छोड़िए महाराज, एक दिन भी ऐसा नहीं है कि हरा चारा इनको मिला होगा। सिर्फ जिस दिन आए थे उसी दिन एक ट्रैली चारे की मंगाई गई थी और उसके बाद चारा जो है यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। चारे व्यवस्था की इस तरीके से पोल खोलने का काम आज Jan Tehelka की टीम करने के लिए पहुंची है। जिस तरीके से बड़े बड़े वादे किए जाते हैं और ये पशु जो हैं भूखे प्यासे मरने के लिए मजबूर हैं। गांव भादसों की नंदीशाला में मौजूद हैं। एक बार सहयोगियों को कहूंगा कि एक बार अंदर की अंदर से पहले एक बार बाहर आपको दिखाएंगे कि ये वो जो चारा मशीन है जो लाई गई है और इसी मशीन से चारा काटा जाता है। जी हाँ, इसी मशीन से चारा काटा जाता है। चारा तो जनाब जब काटेंगे जब इसमें गंडासे की व्यवस्था होगी। देख सकते हैं गंडासे की व्यवस्था होगी तभी तो चारा कटेगा। और शायद यहाँ पर जो नंदीशाला में रहने वाले लोग हैं वो इसी तरीके से शायद चारा काटते होंगे, क्योंकि ऊपर नीचे रखी हुई है आ, जो मोटर है उसका शायद पता नहीं है। एक बार अंदर चलते हैं और देखते हैं कि पशुओं को हरा चारा मिल रहा है नहीं। आइए दोस्तों, और खबर को लाइक और शेयर करते रहें ताकि उन लोगों को पता चल सके कि हरा चारा यहाँ पर मिलता है नहीं। देख सकते हैं अभी जो सूखा घास है वो डाला जा रहा है, पशुओं को सूखा घास डाला जा रहा है और जो हरा चारा है वो शायद अब डलने वाला होगा, जो उम्मीद जताई जा रही है। लेकिन अंदर की अगर बात करें तो हरा चारा छोड़िए, अभी तो एक पत्ता भी नहीं, नहीं है, क्योंकि जो पशु हैं आप देख सकते हैं किस तरीके से बीमार हैं। पशु, पशुओं को चारा ना मिलने की वजह से किस तरीके से इस समय बैठे हुए हैं, भूख की वजह से। हरा चारा आप देख ही सकते हैं कि अभी सूखा चारा डाला गया है। जो यहाँ पर कर्मचारी हैं वो काम करते कर रहे हैं, यहाँ पर घास डाल रहे हैं। एक मिनट जी, यहाँ पर आप लोग कितने टाइम से काम कर रहे हैं पहले तो ये बताएं।
सात साल हो गए।
सात साल हो गए। देखिए दोस्तों, सात साल से नंदीशाला में ये महिलाएं यहाँ पर काम कर रही हैं। आप ये बताएं, अभी दो तीन दिन पहले जो बीडीपीओ हैं इंद्री के, वो आए थे, आए थे?
हाँ हाँ जी, आए थे जी।
अच्छा, तो यहाँ पर चारा वगैरह आज आज डलेगा इन पर हरा चारा?
जी पे वो कोई नहीं बदिया बिना पैर मांगने लगने का तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये दिहाड़ी करो फिर आवांगा नहीं तो।
अच्छा, मतलब कि पहली बात तो कोई मजदूर नहीं मिल रहा और ऊपर से चारा आज हरा चारा डलेगा पशुओं को?
हाँ जी। ना जाता सुक्की डलेगा जी।
कित, कितने दिन हो गए डले हुए हरा चारा?
बसीन।
कितने जी?
छह महीने हो गए।
छह महीने बरसीन डाली थी, उसके बाद आज तक, आज आज की अगर बात करें तो अभी तक हरा चारा नहीं डला, डला नहीं।
हाँ। नहीं डला जी, नहीं जड़े।
तो ये लापरवाही, ये जो अधिकारी आते हैं चेक करने के लिए, वो देखते हैं, वो फिर वो हरा चारा नहीं डालते।
वो बोलते हैं कि चारा काट के लाओ। हम उन्हें बोला भाई चार बंदे मजदूर लगा लो।
हम्म।
हमने गाँव में बात करी, अभी मान ले चार मजदूर चाहिए वहाँ नंदीशाला में।
हम्म।
मैं बोले हम साढ़े तीन सौ रुपये की दिहाड़ी के हिसाब से जाएंगे, जो लगाओगे तो, नहीं हम ढाई सौ के हिसाब से नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म। तो जो वो चारा काटने के लिए मशीनें दे दे करके गए हैं अधिकारी, उससे चारा काटा है या बस दिखाने के लिए रखी हुई है?
फिलहाल तो वैसे ही खड़ी है जी।
वैसे खड़ी हैं ताकि कोई अधिकारी आए तो पता लगे।
हाँ, पता लगे जी।
तो दोस्तों देख सकते हैं जो महिलाएं यहाँ पर काम करती हैं नंदीशाला में, वो किस तरीके से यहाँ पर मजबूर हैं सिर्फ सूखा चारा डालने के लिए। और ये तस्वीरें बयां करती हैं उन पशुओं की खोरों को जिसमें सिर्फ सूखा चारा डाला जाता है पशुओं को और सिर्फ पानी डाल दिया जाता है, ऊपर से खल या कोई अलग से ऐसी चीज़ नहीं डलती ताकि वो अपना पेट भर सके। मजबूरी में उन पशुओं को ये सूखा चारा खाना पड़ता है और उसके बाद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो अधिकारी आते हैं बोलने के लिए कि हरा चारा है, ये वो हरा चारा है दोस्तों, जहां पर पशु खाने को मजबूर हैं, भूख से मरते हैं और मर भी रहे हैं। कई पशुओं की अगर बात करें, ये देखिए बात सिर्फ मरने की थी, लेकिन पशु जो हैं देख सकते हैं जीवन और मौत के साथ संघर्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। उन संघर्षों को हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं भादसों की नंदीशाला में, जिस तरीके से जो अधिकारी आते हैं दावे कर जाते हैं कि हरा चा, चारा जो है पशुओं को दिया जाएगा, पशु स्वस्थ रहेंगे ताकि पशुओं यहाँ पर देखभाल की जाएगी। तीन से चार महज यहाँ पर कर्मचारी हैं जो यहाँ पर देखरेख करते हैं। पानी की व्यवस्था की अगर बात करें, पंखों की अगर बात करें तो पंखे भी सिर्फ नाम चारे के हैं। देख सकते हैं ऊपर बिल्कुल जाले लगे हुए हैं, शायद चले हुए भी स्टार्टिंग में होंगे जब लगाए होंगे, लेकिन उसके बाद व्यवस्था की, लाइटों की अगर बात करें तो आज ये पोल हमने खोल कर रख दी है कि हरा चारा ना तो पशुओं को अभी तक दिया गया। सिर्फ छः महीने पहले जब बरसीन काटी गई थी तब हरा चारा दिया गया था, लेकिन जब से जवार बोई गई और अब काटी जा रही है वो अब पशुओं को नहीं मिल रही है। एक बड़ा सवाल जो जिस तरीके से उठाया जा रहा था कि पशु पशुओं के लिए मशीनें दे दी गई हैं, अब उनका उनको जो है भरपेट वो चारा मिलेगा, उनका इलाज होगा, लेकिन ये जो देख सकते हैं गायें किस तरीके से जीवन और मृत्यु को जूझती हुई नजर आ रही है। तस्वीरें इस समय इतनी विचलित कर सकती हैं। भादसों की नंदीशाला में हम मौजूद है। हालात बयां करते हैं कि क्या अधिकारियों को इस तरफ ध्यान नहीं दिया जाता। इतने हजारों की संख्या में जो गायें यहाँ पर और गोवंश हैं उनका इलाज छोड़िए, यहाँ पर व्यवस्था नहीं है। पशु देख सकते हैं किस तरीके से जो गायें हैं मरने की कगार पर हैं और किस तरीके से इनका इलाज छोड़िए, जो भोजन है, जो खाना है, जो चारा है वो तक नसीब नहीं होता। दोस्तों, आप लोगों से अपील बन रही कि इस खबर को इतना लाइक कीजिए कि उन अधिकारियों की आंख खुले और पता लगे कि धरातल पर सिर्फ कहने से कुछ नहीं होता, कुछ करके दिखाना ही काम होता है। मैं अपने सहयोगी के साथ इस समय भादसों की नंदीशाला से पंकज कुमार।